Hello everyone, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है networking की इस सीरीज़ में और ये हमारा 7th chapter है। मैंने पिछले चैप्टर में बहुत कुछ अपलोड किया। अगर आपको अपने नोट्स भी बनाने हो तो आप इन्हीं से बहुत आसानी से बना सकते हैं। आज जो हमारा चैप्टर है वो है Transmission media. ओके, ये होता क्या है? It is the medium use to transfer data in a network. एक network में डेटा किसकी हेल्प से ट्रांसफ़र होता है, चाहे वो cable हो चाहे वो वाईफाई हो, उसको हम लोग कहते हैं Transmission media. तो आज हम लोग इसी चैप्टर में इस चीज़ को ही पढ़ेंगे। तो ये हमारे दो टाइप के होते हैं। एक होता है गाइडेड मीडियम। इस टाइप में हमारे केबल्स पे काम होता है, मतलब कि जिनको हम लोग देख और छू भी सकते हैं। सेकंड होता है अनगाइडेड मीडियम, और इसमें हमारी बात होती है वाईफाई पर। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं गाइडेड मीडियम को। इसमें क्योंकि पढ़ाई हमारी cable पर ही हो रही है, जब भी आप किसी केबल्स को काटते हैं तो उसके अंदर बहुत ही पतले से तार हमारे होते हैं। तो कोई अगर आपसे पूछता है कि जी cable क्या है, तो देखिए सिंपल होता है, bunch of wire. It mean कि तारों के गुच्छे को हम लोगों ने cable कहा। अब ये वायर it mean तार क्या चीज़ होती है? यह एक सिलेंड्रिकल शेप की चीज़ होती है और इसमें लो रेजिस्टेंस होता है। It mean कि जी इसमें करंट का मतलब जो इसमें करंट के वोल्टेज होते हैं वो बहुत कम होते हैं और हाई कंडक्टेंस होता है। It mean कि ये करंट को अपने अंदर बहुत आसानी से पास होने देता है। इसके बाद केबल्स हमारे तीन टाइप की होती हैं, twisted pair, coaxial and fibre optic. सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं ट्विस्टेड पेयर को। तो इसमें हम लोगों ने इसको जोड़ों में ट्विस्टेड it mean कि जी ऐसे हम लोगों ने इसको मोड़ा हुआ है। अब ऐसा हम लोगों ने क्यों किया, इसके लिए एक एग्जाम्पल है। जैसे कि जो आपकी टीवी होती है, टीवी के आगे अगर कोई आपका फ़ोन और फिर रेडियो अगर आप उसको रखते हो तो उस केस में टीवी का जो आपका स्क्रीन होता है वो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है और जो आपका रेडियो होता है ना उसकी भी आवाज़ ख़राब हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हर किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के चारों तरफ ना एक आपका चुंबकीय क्षेत्र मतलब मैग्नेटिक फील्ड होता है।
जब दो डिवाइसेस बहुत पास में आते हैं तब उनका वो जो फील्ड होता है वो एक दूसरे को प्रभावित, it mean कि मतलब है ना कि अभी उनको डिस्टर्ब करता है, तब उस केस में डेटा हमारा लॉस होना शुरू हो जाता है। तो इसमें भी अगर ये आपके अकेले अकेले वायर होते तो भाई हर एक का अपना अपना एक मैग्नेटिक फील्ड होता, बट इनको जब हम लोगों ने ट्विस्टेड किया तो अब इनका मैग्नेटिक फील्ड ना अब आपका एक ही हो गया है, तो इसलिए हमने इनको ट्विस्टेड कहा। ठीक है, अब ये हमारे दो टाइप के होते हैं, एक होता है utp unshielded twisted pair, एक होता है stp shielded twisted pair. सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं utp को। अच्छा, इसमें आपके 8 तार होते हैं जो कि आपके 4 पेयर में ट्विस्टेड होते हैं, क्योंकि ताकि अब इनका मैग्नेटिक फील्ड अब एक ही हो जाए। अच्छा, अब यहाँ पर एक शब्द आता है सेगमेंट लेंथ। अच्छा देखिए, जब आप लोग अपने घर से बाहर आते हैं तो फिर आपके फ़ोन पर आवाज़ साफ आती है, और जब आप अपने घर के बिल्कुल अंदर वाले कमरे में जाते हैं तो आपकी आवाज़ कट कट के आना शुरू हो जाती है, क्योंकि वहाँ तक सिग्नल उतने साफ नहीं आ पाते हैं, जिस वजह से आपकी आवाज़ कट कर it mean data का लॉस होना शुरू हो जाता है। सेम ऐसे ही हर एक cable की अपनी एक क्षमता होती है कि वो इस डिस्टेंस तक तो डेटा अच्छे से लेकर जाएगा और फिर उसके आगे वो लॉस होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो हमारा होता है इसकी होती है 100 मीटर, और हर एक घर में हर एक office में आपका इन्हीं के ऊपर काम होता है networking के लिए। आफ्टर that UTP में हमारी ये अलग अलग टाइप्स होते हैं। तो जो कैट 1 आया है, जो हमारे घरों में लैंड लाइन जो आपका होता है ना, उसमें जो आपका cable यूज़ होता है वो होता है कैट 1, it mean category 1। अच्छा, उसमें सिर्फ आपके 4 वायर होते हैं और सब में आपके 8-8 हैं, सिर्फ इसी में ही 4 आपके होते हैं। और जी इसकी स्पीड होती है 1 Mbps, it mean megabit per second. Okay, same फिर आपका कैट 2 आया था तो फिर उसकी स्पीड 4 हो गई, 3 की 10 हो गई, 4 की 16 हो गई, 5 की 100 हो गई, फिर 5e की आपकी 1000 Mbps हो गई, 6 की भी आपकी 1000 Mbps है। तो देखिए इनकी स्पीड तो एक है बट इनकी फ्रिक्वेंसी अलग अलग हो गई, ठीक है। कैट 7 में 10 गीगाबिट पर सेकेंड स्पीड हो गई, इसमें भी आपकी अलग अलग है। और जो अभी आपकी है उसमें 25 Gbps में काम आपके होता है। कल को जब आप किसी office में होंगे, और अगर आप अभी किसी office में है ना, तो काम आजकल आपके सिर्फ कैट 5E से और कैट 8 तक ही होता है। ये कैट 2 से और ये 5 तक आपकी बंद हो चुकी हैं, ठीक है। तो इसका काम तो हमारे टेलीफोन में हो गया, और ये बस सिर्फ आवाज़ को ही कैरी करता है, ना कि आपके डेटा को। बट इनमें डेटा भी कैरी होता है और काम हमारा कैट 5 में। अच्छा, कौन सी cable है ये ना, इस प्लास्टिक के बाहर ना ऐसे आपकी लिखी हुई होती है। अब ये जो हमारी होती है ना, इसमें बस ऊपर एक आपका एक सिंपल आपका प्लास्टिक का जैकेट होता है और अंदर ये ऐसे वायर हमारे ट्विस्टेड होते हैं, ठीक है। cable आपकी ऐसी होती है जो कि आपके networking में काम में आती है, है ना। तो मैं आगे एक वीडियो अपलोड करूंगा कि ये cable हम लोग कैसे बनाते हैं। इसके बाद में आते हैं stp में, it mean shielded twisted pair. अच्छा, ये बिल्कुल utp की ही तरह होती है, बट इसमें ना बस आपके हर एक पेयर में ना एक आपका अलग से फॉइल पेपर अटैच होता है, उससे इसमें डेटा ना आपका और भी कम लॉस होता है। अच्छा, बट इसमें जो इसके टाइप्स होते हैं ना, उनमें आपकी सबसे अधिक स्पीड होती है 100 Mbps, जो कि बहुत कम है, क्योंकि utp पर तो हम लोग 25 Gbps पर भी आ गए हैं और ये बहुत ही आपकी कॉस्टली होती है, इसलिए ना इस पर काम हमारे बहुत बहुत कम ही होता है। अच्छा, इसकी भी सेगमेंट लेंथ हमारी 100 मीटर ही है, ठीक है जी। तो अच्छा, अब इन cable में कौन कौन से कनेक्टर हमारे काम में आते हैं। मैंने अभी आपको पढ़ाया था कि जो आपका कैट 1 होता है वो आपके बेसिक टेलीफोन में काम में आता है। उसमें जो आपके केबल्स होती है उसमें आपके अटैच होता है RJ11, it mean registered jack 11। अच्छा, इसमें सिर्फ आपके 4 ही वायर होते हैं, इसलिए ना इसमें बस ओनली आपके 4 ही पिन्स होते हैं, बट बाकियों में आपके 8 पिन होते हैं। तो उसमें आपका काम आता है RJ45 का, और इसमें आपके 8 पिन होते हैं। और देखिए ना, ये जो cable है हमारी, ये वाली ना, देखिए इसमें आपके RJ45 ही हमारा अटैच होता है, ठीक है जी। तो ये ट्विस्टेड पेयर को अभी हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा। अब मैं अगले पर आ जाता हूँ, and guys it is called coaxial. जो cable आपके, जो आपका डिश एंटीना है वो जो आपकी छतरी होती है उससे और आपके टीवी तक जो cable आई हुई है उसको हम लोग coaxial cable ही बोलते हैं। उसके सबसे ऊपर जो आपका प्लास्टिक का होता है उसको हम लोग कहते हैं आउटसाइड इंसुलेशन, और उसके अंदर एक आपके कॉपर के तार होते हैं उसको हम लोग कहते हैं कॉपर मैश। फिर उसके अंदर एक और प्लास्टिक की आपकी एक लेयर होती है उसको हम लोग सिंपली इंसुलेशन ही बोलते हैं। और उसके अंदर भी एक आपका कॉपर का वायर होता है और ना इसी से ही डेटा हमारा ट्रांसफ़र होता है। ठीक है जी। अब ये हमारे चार टाइप की होती है, RG6, RG8, RG58, RG59। इसमें RG का फुल फॉर्म होता है रेडियो गवर्नमेंट। अब हम इन चारों को बहुत अच्छे से पढ़ते हैं। सबसे पहले जो RG6 होता है, जो हमारे घरों में जो छतरी होती हैं उनमें से और जो हमारे टीवी तक cable अटैच होता है वो RG6 होता है, और इसकी सेगमेंट लेंथ हमारी 300 फीट तक होती है। फिर अगला होता है RG8। इसका काम जब हम लोगों ने बस टोपोलॉजी को पढ़ा था तो उसमें जो हमारी बैकबोन cable होती है ना वो RG8 ही होती है। इसको हम लोग 10 बेस 5 भी बोलते हैं और थिक नेट भी बोलते हैं, क्योंकि ना ये हमारी बहुत ही मोटी cable होती है। अच्छा, ये जो हमारा 10 बेस 5 होता है उसमें 10 का अर्थ होता है 10 Mbps speed, कि इसकी डेटा ट्रांसफ़र स्पीड हमारी 10 मेगाबिट पर सेकंड है। और फिर यहाँ पे बेस स्टैंड फॉर बेसबैंड। अच्छा, जो हमारे सिग्नल होते हैं उनको हम लोग दो टाइप से भेजते हैं, एक कि एक टाइम पर एक ही पास होगा और जी तो उसको हम लोग कहते हैं बेसबैंड, और जब एक टाइम पर बहुत सारे सिग्नल पास होते हैं उसको हम लोग कहते हैं ब्रॉडबैंड। और इसमें ये जो 5 है ना वो इसकी सेगमेंट लेंथ को शो करता है, एंड ना guys it is called 500 metre. Okay, इसके बाद होता है RG58 10, जो हमारा RG8 है उसके बाद में फिर हमारा काम RG58 पर भी हुआ था और इसको हम लोग कहते हैं 10 बेस 2 और थिन नेट भी। Same 10 stand for 10 Mbps, base stand for base band, और जो का 2 होता है वो होता है 200 मीटर। It mean कि बट ये जो आपकी किताबें होती हैं उसके अंदर 200 होता है, बट जो हमारा प्रैक्टिकली होता है वो होता है 185 मीटर। तो फिर जो हमारा इंटरव्यू होता है ना उसमें ये क्वेश्चन हमसे पूछते ही हैं कि प्रैक्टिकली वो कितना होता है, तो आंसर होगा 185 मीटर। अगला होता है RG59। इसका काम जो हमारे CCTVs, it mean close circuit television cameras जो होते हैं ना, उनमें इसी cable पर हमारा काम होता है। और इसमें और ये हमारी 450 फीट तक इसकी सेगमेंट लेंथ होती है। ओके, इसके बाद में ये जो हमारी coaxial cable होती है, इसमें जो हमारा कनेक्टर होता है वो आता है BNC। ये जो आपका सेटअप बॉक्स होगा और जो हमारी टीवी होती है ना उसके पीछे ये अटैच होगा, and it stand for British novel connector. Okay, तो यहाँ पर अभी हम लोगों ने पढ़ा, तो ये अभी हमारा coaxial भी एंड हो गया। अब मैं आता हूँ fiber optic पे। अच्छा, जो अभी तक हम लोगों ने पढ़ा था कि अभी तक सबसे अधिक सेगमेंट लेंथ हमारी 500 मीटर होती है, बट सपोज कि हमारे दो office हैं और उनमें आपकी डिस्टेंस अप्रॉक्स 50 किलोमीटर है। ओके, दोनों office में 5-5 हज़ार एम्प्लॉयज़ हैं, तब उस केस में डेटा भी आपका मतलब बहुत फास्टली आपका ट्रांसफ़र होना चाहिए। तो फिर जो cable अभी तक हम लोगों ने पढ़ी है ना, उनसे हमारा काम बहुत ही स्लो होता है। तब हमारा काम होता है fiber optic पे, कि जहाँ पर आप चाहते हैं कि जी आपका काम लाइट की स्पीड से हो और जहाँ पर आपका डिस्टेंस भी बहुत अधिक होता है, वहाँ पर काम होता है fiber optic का। ये जो आपके स्मॉल स्मॉल फाइबर है ना, इनके अंदर ना डेटा हमारा लाइट की स्पीड से पास होता है। अब इसके हमारे दो टाइप होते हैं। एक होता है सिंगल मोड, इसमें एक सिग्नल एक टाइम पर ही पास होता है और इसकी सेगमेंट लेंथ हमारी 100 किलोमीटर होती है। सेकंड होता है मल्टी मोड, ये एक टाइम पर बहुत सारे सिग्नल्स को कैरी करता है, इसलिए इसकी होती है 2 किलोमीटर। अच्छा, क्योंकि ये जो आपका fiber optic होता है ना, ये हमारे रोड के साइड पे पेड़ों के ऊपर, खंभों के ऊपर पड़े होते हैं, तो फिर आंधी आंधी आने पर ना ये जब हमारे टूटते हैं तो इनको हम लोग दो टाइप से जोड़ते हैं। एक टाइप ये जो हमारा मैनुअल था ना, इस पर पहले काम होता था कि इसमें सिंपली जो हमारा टूटा हुआ हिस्सा होता था उनको हम लोग बस आपस में जोड़ते थे और बस उसको हम लोग आग से ही अटैच करते थे। अब जो काम होता है वो होता है हमारा फ्यूज़न पर। इसमें हमारा एक मशीन होती है, उसकी हेल्प से ये बहुत आसानी से अटैच हो जाता है, ठीक है।
और ये कनेक्टर्स आपके fiber optic cable में अलग अलग टाइप से अलग अलग डिवाइसेस में अटैच होते हैं, ठीक है। तो गाइज मैंने आपको twisted pair, coaxial fibre optic cable के टाइप और कौन कौन से कनेक्टर्स उसमें अटैच होते हैं ये हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा। गाइज इस छोटे से वीडियो को बनाने के लिए ना बहुत ही मेहनत हमारी लगती है, तो please guys just like and share the video and just कि कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। एंड मेरे चैनल में अगर आप न्यू हो तो please subscribe the channel. Okay guys, thank you so much for watch this video.